सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा सुबह के आठ बज चुके हैं, हम लाइव आ चुके हैं। फटाफट सभी कैडेट जल्दी से लाइव आ जाओ और आज की इस क्लास में कौन कौन प्रेजेंट है सभी मुझे चार्ट बॉक्स में जल्दी से रिस्पॉन्ड करें। आज का एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्लास होने वाला है, तो फील्ड क्राफ्ट बैटल क्राफ्ट के ऊपर आज का हमारा क्लास होने वाला है। तो जितने भी हमारे रेगुलर वाले कैडेट्स हैं सभी जल्दी से मुझे चार्ट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करें। तो देखिएगा आप में से ऐसे बहुत सारे कैडेट्स हैं जो कि 2022 में एनसीसी A, B और C सर्टिफिकेट का Exam देने वाले। तो आप सभी को इस वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि इस वीडियो के माध्यम से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। तो आज की इस क्लास में हम बात करेंगे कि जो आपका जो 2020 में जो क्वेश्चन जो आपका पेपर हुआ था, तो उस क्वेश्चन में उस पेपर में कैसे क्वेश्चन आए थे भैया जो जो 2020 में, तो वो हम वो मॉडल क्वेश्चन पेपर हम आज डिस्कस करेंगे जो कि फील्ड क्राफ्ट बैटल क्राफ्ट के ऊपर आज की क्लास होगी। तो field craft and battle craft के ऊपर जितने भी क्वेश्चन 2020 में पूछे गए थे वो सारे के सारे क्वेश्चन जो है हम आज की इस क्लास में डिस्कस करेंगे। तो सभी आ जाए जल्दी से, सभी मुझे रिस्पॉन्ड कर दीजिए जल्दी से चार्ट बॉक्स में। आप सभी के चार्ट्स में पढ़ रहा हूँ, साथ में मैं आप सभी को चार्ट बॉक्स में रिस्पॉन्ड भी कर रहा हूँ। तो जितने भी हमारे रेगुलर वाले कैडेट्स है जल्दी से लाइव आ जाए और मुझे चार्ट बॉक्स में रिस्पॉन्ड करें। तो चलिए बिल्कुल आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करेंगे mission NCC model question paper 2020-21। तो 2020 में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे आपके एनसीसी के बी और सी सर्टिफिकेट के रिटर्न Exam में, वो हम आज क्वेश्चन बात करेंगे। ठीक है, हो सकता है कि भैया 2022 में कैसे क्वेश्चन पूछेंगे या अभी तो 2020 में क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए थे वो आपको आज पता चलेगा, जिससे कि आप एक बेसिक आइडिया लगा लग से आ, क्या बोल रहा हूं मैं, जिससे कि आप एक बेसिक आइडिया लगा सकते हो कि आगे चल के भी जो है वो आपको इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो field craft and battle craft, क्षेत्रकला एवं युद्ध कला। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि क्षेत्र कला का उद्देश्य लिखो, जो कि पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये जो है भैया ये हमारी सिर्फ क्वेश्चन आंसर वाली क्लास है जो हमारी एक बेसिक क्लास चलती है, ठीक है, रात को आठ बजे। तो उसमें हम सारी चीजें डिटेल में पढ़ते हैं। वेट एवरीवन, मुझे एक वाटर ब्रेक चाहिए। ओके, तो ये हमारी क्वेश्चन आंसर वाली क्लास है। आ, जो बेसिक वाली जो क्लास होती है वो रात को आठ बजे हमारी चलती है, लाइव रोज चलती है। तो इसमें सारी चीजें हम डिटेल में समझाते हैं, लेकिन ये क्वेश्चन आंसर वाली है इसलिए हम जल्दी जल्दी जो है इसमें क्वेश्चन और आंसर आपको बता देंगे। क्या क्वेश्चन पूछा था? क्षेत्रकला के उद्देश्य लिखो। तो क्षेत्रकला का उद्देश्य भैया ढूंढना, पीछा करना, मूर्ख बनाना, फंसाना और गोली चलाना। यानी कि शत्रु को ढूंढकर छुपके से उसके निकट पहुंचो, शत्रु को पीछा करो भैया शत्रु का, और शत्रु को धोखा दो, और शत्रु को जाल में फंसाओ और शत्रु को गोली मारकर खत्म कर दो, ठीक है। ढूंढना, पीछा करना, मूर्ख बनाना, फंसाना और गोली मार के खत्म करना, यही जो है वो क्षेत्रकला का मुख्य उद्देश्य है। उसके बाद में एक सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन A B C, हर साल आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा और ये पूछा जाता है, ऐसा एक भी साल नहीं कि ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में ना पूछा गया हो। तो दूरी का अनुमान लगाने की विधियाँ लिखो, छह मार्क के लिए पूछा गया है, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भैया, very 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 important, very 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 important, ठीक है। तो मापक इकाई विधि, आभास विधि, ब्रैकेटिंग विधि, शिक्षण, शिक्षण नहीं है, ठीक है, ये सेक्शन, औसत विधि, परिचित दूरी विधि, आधी दूरी विधि, ठीक है। तो ये सारे के सारे मेथड्स है जिसके द्वारा आप जजिंग डिस्टेंस के मेथड से ये वाले, जिसे हम बोलेंगे कि unit measurement method, appearance method, bracketing method, section average method, then key range method and halving method, ठीक है। ये सारे के सारे जो है वो क्या है, तो ये मेथड्स है जजिंग डिस्टेंस के, दूरी का अनुमान लगाने की विधि है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल आता है, इस साल भी आएगा 2022 में। अगला क्वेश्चन है, क्षेत्रकला में कौन कौन से विषय आते हैं, तो दूरी का अनुमान लगाना, आड़ लेना, छलावरण एवं छिपाव, लक्ष्यों को पहचाना तथा संकेत देना, गोलीबारी और चारे और क्षेत्र संकेत। तो ये सारे के सारे क्षेत्रकला के मुख्य विषय हैं, इन्हीं इन्हीं विषय को जो है आपको क्षेत्रकला में पढ़ाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, चीजें क्यों दिखाई देती है? Most most IMP, IMP, A B C तीनों के एग्जाम में आने वाला क्वेश्चन, चीजें क्यों दिखाई देती है? तो चीजें जो है वो आकार, चमक, छाया, बनावट, हरकत, फासला, विषमता, इनके वजह से जो है वो चीजें दिखाई देती है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आने वाला एग्जाम में। चलिए अगला क्वेश्चन है, आड़ के कितने प्रकार है? दो मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा था 2020 में, तो आड़ के दो है, एक नजरी आड़, दूसरा है गोलीबारी से आड़, ठीक है, कवर फ्रॉम व्यू और कवर फ्रॉम फायर, तो ये दो प्रकार के आड़ है। उसके बाद में बनावट के आधार पर भूमि के प्रकार लिखो, ए और बी वाले बच्चे याद रखेंगे। बनावट के आधार पर भूमि के प्रकार, जो कि उबड़ खाबड़ भूमि है, डेड ग्राउंड है, फ्लैट ग्राउंड है, हाई ग्राउंड है, लो ग्राउंड है, ढवालदार भूमि, ठीक है। तो ये सारे के सारे ग्राउंड के प्रकार है, आपको पता होना चाहिए, भूमि के प्रकार है बनावट के आधार पर। तो आपके एग्जाम में ए और बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में कंफर्म आने वाला है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि फायर ऑर्डर के प्रकार लिखो, तो फायर ऑर्डर के तीन प्रकार होते हैं, जो कि योजना आदेश, फायर निर्देश आदेश एंड फायर कंट्रोल ऑर्डर, यानी फायर नियंत्रण आदेश, ठीक है। योजना आदेश, फायर निर्देश आदेश और फायर नियंत्रण आदेश, ये फायर ऑर्डर के तीन प्रकार होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि फायर नियंत्रण आदेश, ठीक है, जो फायर कंट्रोल ऑर्डर होता है उसका क्रम क्या होता है, सीक्वेंस क्या होता है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
ए, बी और सी वाले बच्चे बहुत इंपॉर्टेंट है। फायर कंट्रोल ऑर्डर का सीक्वेंस लिखो, फायर नियंत्रण आदेश का सीक्वेंस लिखो, तो इसका सीक्वेंस है ग्रिट, ठीक है। जी का मतलब होता है ग्रुप, आर का मतलब होता है रेंज, आई का मतलब होता है इंडिकेशन ऑफ टारगेट और टी का मतलब होता है टी टाइप ऑफ फायर, ठीक है। Group, range, indication of target and type of fire, ठीक है। फायरिंग ग्रुप का नाम, फायरिंग की रेंज, लक्ष्य का संकेत और फायरिंग का प्रकार। तो ये फायर कंट्रोल ऑर्डर का सीक्वेंस है, हर साल एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट है भैया, अरे बाप रे क्या क्वेश्चन है। अब इसको ना मैं एक सौ एक टक्का, ठीक है, हंड्रेड परसेंट, एक सौ एक, एक हजार एक टक्का, एक हजार एक परसेंट ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएगा। सेक्शन चाहे ए B C वाले तीनों के एग्जाम में तो आएगा ही है। सेक्शन फॉर्मेशन के प्रकार लिखो तो सेक्शन फॉर्मेशन के छह प्रकार है। Single file formation, file formation, diamond formation, arrowhead formation, spearhead formation और एक्सटेंडेड लाइन फॉर्मेशन, ठीक है। तो ये सारे के सारे क्या है, तो सेक्शन फॉर्मेशन के प्रकार है, हर साल एग्जाम में पूछे जाते हैं, इस साल भी पूछा जाएगा, सभी अच्छे से याद रखेंगे, ठीक है। ये क्या है भाई, सेक्शन फॉर्मेशन किसे कहा जाता है, सिंगल फाइल फॉर्मेशन का इस्तेमाल कहाँ पे होता है, फाइल फॉर्मेशन का यूज कहाँ पे किया जाता है, ये सारी चीजें हम बेसिक कोर्स में हम पढ़ने वाले हैं। रात को आठ बजे हमारी क्लास चलती है बेसिक कोर्स वाली, आप वो अटेंड करिए, उसमें भी ये सारी चीजों के बारे में आपको डिटेल में समझने का मौका मिलेगा। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है फायर नियंत्रण आदेश के प्रकार। तो फायर कंट्रोल ऑर्डर के कितने प्रकार होते हैं, तो चार प्रकार होते हैं। तैयारी से फायर, मौका मिलने पर फायर, पूरा फायर और ब्रीफ फायर, ठीक है। यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देन है प्लाटून फॉर्मेशन कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के, one up formation, two up formation, three up formation. चलिए, बगैर कंपास की मदद से और हाथ के हाथ से जो है हम कितना डिग्री तक नाप सकते हैं भैया, हाथ की मुट्ठी से, तो भैया तीन डिग्री से उन्नीस डिग्री तक जो है हम बगैर कंपास के हाथ के मुट्ठी के द्वारा हम नाप सकते हैं। अगला क्वेश्चन है क्षेत्रकला की परिभाषा लिखो। आपको ना क्षेत्रकला की परिभाषा लिखनी है, डेफिनेशन लिखना है क्षेत्रकला की। क्षेत्रकला उपलब्ध भूमि और उपकरणों को अपने हित में सर्वश्रेष्ठ ढंग से उपयोग करने की कला को कहते हैं, ठीक है। क्षेत्रकला किसे कहेंगे, वह भूमि और उपकरणों को, उपलब्ध भूमि और उपकरणों को अपने हित में सर्वश्रेष्ठ ढंग से उपयोग करने की कला को क्षेत्रकला का कहा जाता है। तो इसके ऊपर डिटेल में बता दूंगा बेसिक कोर्स में। चलिए अगला क्वेश्चन है संकेत का, लक्ष्यों के संकेत का क्रम। देखिए भैया, तभी हमने बताया था कि फायर कंट्रोल ऑर्डर का सीक्वेंस मैंने बताया था, तभी क्या बताया था, फायर कंट्रोल ऑर्डर का सीक्वेंस। अभी मैं बता रहा हूं कि लक्ष्यों का संकेत का क्रम, तो उसे हम ग्रिड के नाम से जानते हैं, इसे हमें ग्रैड के नाम से जानना है, ठीक है। ग्रैड, ग्रैड यानी कि क्या, जी का मतलब होता है ग्रुप, आर का मतलब होता है रेंज, ए का मतलब होता है एड और डी का मतलब होता है डिस्क्रिप्शन या जिसे आप डिटेल भी बोल सकते हो, ठीक है। ग्रुप, रेंज, एड और डिस्क्रिप्शन या डिटेल, तो ये ग्रैड के नाम से आपको याद रखना है, लक्ष्यों के संकेत का क्रम।
चलिए अगला क्वेश्चन है, क्षेत्र संकेत के प्रकार लिखो। तो क्षेत्र संकेत के तीन प्रकार होते हैं, हाथों के द्वारा, शस्त्रों शस्त्रों के द्वारा और सीटीओ के द्वारा, ठीक है। अब क्षेत्र संकेत किसे कहेंगे भैया, तो ये भी बेसिक कोर्स में पढ़ा दूँगा, ठीक है। तो ये सारी क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं और जिनका एग्जाम अभी 2022 में आने वाला है, तो आप सभी को ऑल द बेस्ट, पेपर पूरा सॉल्व करिए, ठीक है। तो MISSION NCC की तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट. तो आप में से ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जिनकी पढ़ाई अभी भी नहीं हुई है, तो आप सभी के लिए MISSION NCC ने MISSION NCC model question paper को लॉन्च किया, जो कि आप सभी देख सकते हो आपके स्क्रीन पर। आपके एग्जाम में ना सेम ऐसे के ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं जो कि आप सभी देख सकते हो बिल्कुल। अगर आप सभी, लेकिन एक पेड कोर्स है, इसके लिए आपको पे करना होगा, पेमेंट करना होगा। तो मैंने तीन कोर्सेज बनाए, ए सर्टिफिकेट, बी सर्टिफिकेट और सी सर्टिफिकेट के तीन कोर्सेज है। तो ए सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को टोटल 10 क्वेश्चन पेपर, 10 आंसर शीट, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, एक क्विज टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक मिलने वाला है, जिसमें 270 से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप सभी इन सभी क्वेश्चन को पढ़ लेते हो ना, तो आप आपके ए सर्टिफिकेट के एग्जाम में ए ग्रेड से पास होंगे। तो बी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को मिलने वाला है टोटल 10 क्वेश्चन पेपर, उनके 10 आंसर शीट, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, एक क्विज टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक, जिसमें 270 से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप इन सभी मॉडल क्वेश्चन पेपर को अच्छी तरीके से रट के जाते हो, एक एक चीज को अच्छी तरीके से डिटेल में समझ के जाते हो, तो मैं यकीनन बोल सकता हूं आप आपके बी सर्टिफिकेट के एग्जाम में ए ग्रेड से पास होंगे। ये मेरा आप सभी से वादा है। लेकिन आप सभी को ये सारी चीजें पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। इसकी फीस है one ninety nine rupees B certificate की कोर्स की। अब बात करेंगे सी सर्टिफिकेट के कोर्स में आप सभी को टोटल 10 क्वेश्चन पेपर, 10 आंसर शीट, दो प्रैक्टिकल पेपर, छह टॉपिक वाइज नोट्स, एक क्विज टेस्ट और एक क्वेश्चन बैंक मिल रहा है, जिसमें 270 से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर ये सारी चीजें अगर आप पढ़ लेते हो ना, तो मैं यकीनन बोलूंगा कि आप सी सर्टिफिकेट नहीं में ना अल्फा लेकर आओगे भैया, ए ग्रेड लेकर आओगे। ये मेरा वादा है आप सभी से, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चों को उनमें एक डाउट होता है कि सर हम इस कोर्स को परचेज कैसे करेंगे, पेमेंट कैसे करेंगे, पेपर हमारे पास आएंगे कैसे। अगर आप सभी इस कोर्स को परचेज करना चाहते हो तो मैंने देखिए व्हाट्सएप नंबर दिया है, इस व्हाट्सएप पर आप सभी को हाई MISSION NCC इस तरीके से एक मैसेज भेजना है। जैसे आप हाई MISSION NCC मैसेज भेजोगे तो MISSION NCC की तरफ से आपको पेमेंट का ऑप्शन आएगा, जिसमें आपके पास सारे सारे डिजिटल पेमेंट मोड्स है, जो कि आप देख सकते हो फोन पे, गूगल पे, पेटीएम, यूपीआई, व्हाट्सएप पे। ये सारे सारे डिजिटल पेमेंट मोड्स है, इनके द्वारा आप आपका पेमेंट कर सकते हो। जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है तो उसका एक स्क्रीनशॉट निकाल के आप सभी को इसी नंबर पर भेज देना है। कुछ ही समय में जो है आपके क्वेश्चन पेपर, आपके आंसर शीट, आपके नोट्स, ये सारे के सारे आपके व्हाट्सएप पर पीडीएफ फाइल में आपके व्हाट्सएप पर आएंगे, ठीक है। ये सारे के सारे जो पेपर है वो व्हाट्सएप पर आपके पीडीएफ फाइल में आएंगे। पेपर का लैंग्वेज हिंदी होगा। पेपर जो है वो आर्मी विंग वालों के लिए है। अगर आप नेवी और एयर वाले हो तो आपको कॉमन सिलेबस मिलेगा, स्पेशलाइज नहीं मिलेगा। अगर आप आर्मी विंग के कैडेट हो तो आपको कॉमन सिलेबस भी मिलेगा, स्पेशलाइज भी मिलेगा। और आप में से ऐसे बहुत सारे कैडेट हैं जिन्हें कॉमन सब्जेक्ट क्या है, स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट क्या है यही नहीं पता है, तो आप आपके सीनियर से एक बार कांटेक्ट करिए, आपके एनओ सर से कांटेक्ट करिए कि सर कॉमन सब्जेक्ट क्या है, स्पेशलाइज्ड सब्जेक्ट क्या है। अगर वो आपको नहीं बताएंगे तो मैं आपको बता दूंगा, और मॉडल क्वेश्चन पेपर में तो आपको देखने को मिलेगा ही कि कॉमन सब्जेक्ट क्या है और स्पेशलाइज्ड क्या है, ठीक है। और मैंने एक MISSION NCC का व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है, इस व्हाट्सएप ग्रुप में वही बच्चे ज्वाइन है जिन्होंने इस कोर्स को परचेस किया। अगर आप भी उस व्हाट्सएप ग्रुप में मेरे साथ जुड़ना चाहते हो तो आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हो, ठीक है। और जो आज मैंने, अ, जो Field craft and battle craft की जो क्लास ली है वो सारा का सारा जो पीडीएफ है मैं इस व्हाट्सएप ग्रुप में भेजूंगा, ताकि इस व्हाट्सएप ग्रुप में जितने भी बच्चे ज्वाइन है उनकी पढ़ाई और अच्छे से हो। इसलिए जो है मैं आज जितना भी पढ़ा रहा हूँ वो सारा का सारा मटेरियल इस व्हाट्सएप ग्रुप में भेज देता हूँ। अगर आप भी उस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हो तो आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हो, ठीक है। और, अ, क्वेश्चन पेपर के रिलेटेड अगर आपका कोई डाउट होता है, मान लो, अ, कभी-कभी किसी का पेमेंट नहीं होता है, कोई दिक्कत आती है, तो आप मेरे साथ कॉल पे बात कर सकते हो। पहले आप मेरे साथ कॉल पे बात कर लेना, उसके बाद इस कोर्स को परचेस कर लेना, ठीक है। कॉ-, कॉल पे बात कर सकते हो, उसके बाद भी आप इस कोर्स को परचेस कर सकते हो। तो, अ, मैं यकीनन बोलूंगा कि आप सभी ना आपके एग्जाम में ए ग्रेड से पास होंगे, ये मेरा वादा है। और ये मैं हवा हवाई बातें नहीं बोलता हूँ, क्योंकि ये सारे के सारे स्टूडेंट है, अ, जो MISSION NCC के सुपर अचीवर्स है, जिन्होंने अपना एग्जाम अच्छे ग्रेड से पास किया है, ठीक है। आप इनसे एक बार जरूर कांटेक्ट करिए। अगर इनमें से अगर आपका कोई भी पहचान का कैडेट है तो आप इनके साथ जरूर कांटेक्ट करिए, उनसे पूछे कि क्या आपने MISSION NCC model question paper को परचेस किया था, क्या आपकी पढ़ाई MISSION NCC की तरफ से अच्छी हुई थी या नहीं हुई थी। आप ये सारे स्टूडेंट आपको बता देंगे, ये सारे कैडेट्स आपको बता देंगे, ठीक है। और मैंने यहाँ पे देखिएगा दो रिक्त जगह भी रखी है, तो यहाँ पे अगले साल किसकी फोटो आएगी वो आप में से डिपेंड करता है। अगर आप भी इस कोर्स को परचेस करते हो और आप भी अपना परफॉर्मेंस अच्छा दिखाते हो तो आपका भी फोटो यहाँ पे अगले साल आ सकता है। तो आप इस कोर्स को परचेस करिए और मेरे साथ व्हाट्सएप ग्रुप में भी आप जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो चलिए बिल्कुल मिलते हैं नेक्स्ट वाली क्लास में, यानी कि हमारी रात वाली क्लास में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा अलविदा। आपका कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।